Friends, welcome to A I E L. मैं हूं प्रदीप और आज हम इस वीडियो में comprehension passage डिस्कस करेंगे और जिन्हें हम unseen passage के नाम से भी जानते हैं। फ्रेंड्स, comprehension passage एक अंडरस्टैंडिंग टेस्ट होता है जो कि स्टूडेंट की अंडरस्टैंडिंग को इवेल्युएट करने के लिए एग्जाम में दिया जाता है। इस वीडियो में हम तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो फैक्टर है वो है कि unseen passage कब किया जाए। नंबर टू, unseen passage को कैसे सॉल्व किया जाए और कितने टाइम में सॉल्व किया जाए। नंबर थ्री, पैसेज में आई हुई वोकैब या वर्ड्स को जिनके हमें सिमिलर या ऑपोजिट मीनिंग बताने होते हैं उन वर्ड्स को कैसे ढूंढें। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम unseen passage को कब करें और कितने टाइम में करें। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो रीडिंग सेक्शन तीनों सेक्शन में से सबसे मुश्किल होता है। ये अनप्रेडिक्टेबल होता है, आप इसमें मार्क्स प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, आप नहीं बता सकते कि आप कितने मार्क्स स्कोर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, जितना पैसेज लेंदी होता है और जितने टफ वर्ड्स उसमें होते हैं उतना ही उसे सॉल्व करना मुश्किल होता है। इसीलिए आपको एग्जाम में 15 मिनट्स रीडिंग सेक्शन को पढ़ने के लिए एक्स्ट्रा दिए जाते हैं। तो आपको उसका फ़ायदा उठाना है और आपको तीनों पैसेजेस को 15 मिनट्स में आ, समझने की कोशिश करनी है। अब हम बात करते हैं कि रीडिंग सेक्शन को हमें कब करना चाहिए। सबसे पहले आप राइटिंग सेक्शन लें और उसके बाद लिटरेचर सेक्शन और फिर फाइनली रीडिंग सेक्शन। तो इस तरीके से आप अपने एग्जाम में इन तीनों सेक्शन को ऑर्डर में रखें। फ्रेंड्स, रीडिंग सेक्शन में आपको थ्री पैसेजेस मिलते हैं जिनमें से आपको दो comprehension passages मिलते हैं और एक में आपको नोट मेकिंग बनानी होती है। अगर आप टाइम के अलॉटमेंट की बात करें तो आपको तीनों पैसेजेस को 15 मिनट्स ईच देना होगा। That means आपके पास तीनों पैसेजेस को सॉल्व करने के लिए 45 मिनट्स होंगे और आपको विद इन 45 मिनट्स इन तीनों पैसेजेस को सॉल्व करना होगा। That means comprehension passages और नोट मेकिंग तीनों को आपको 45 मिनट्स के अंदर पूरा करना होगा। फ्रेंड्स, ये बात थी कि हम किस सेक्शन को पहले करें और कितने टाइम में करें। अब हम बात करते हैं कि unseen passage को सॉल्व कैसे करें। फ्रेंड्स, पैसेजेस को सॉल्व करने के लिए हम ट्रेडिशनल अप्रोच फॉलो करते हैं और जिसमें हमें ये कहा जाता है कि हमें पहले पैसेज को प्रॉपरली पढ़ना चाहिए। ये कहा जाता है कि हमें एटलीस्ट दो बार पैसेजेस को पढ़ना चाहिए और जो टफ वर्ड्स होते हैं, ये जो फ्रेजेस होते हैं और जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है उसको अंडरलाइन कर लेना चाहिए। फिर हमें क्वेश्चंस के आंसर करने चाहिए। फ्रेंड्स, जिसकी english पर अच्छी कमांड होती है उनके लिए पैसेज को सॉल्व करना रॉकेट साइंस नहीं होता। रॉकेट साइंस मतलब टफ नहीं होता और वो बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन जिनकी english अच्छी नहीं होती, जिनकी english पर अच्छी कमांड नहीं होती, उनके लिए ये एक हेरकुलिन टास्क होता है। हेरकुलिन टास्क का मतलब है पहाड़। उन्हें ऐसा लगता है कि ये उनके लिए पहाड़ है और वो इसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। इसे आसान बनाने के लिए हमें ट्रेडिशनल अप्रोच को छोड़कर दूसरी अप्रोच को फॉलो करना होगा। फ्रेंड्स, बेशक ये कहने में गलत होगा, लेकिन ये अप्रोच आपको बहुत हेल्प करेगी। पैसेज को पढ़ने से पहले पैसेज के क्वेश्चंस को पढ़ें।
फ्रेंड्स, अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि पैसेज पढ़ने से पहले क्वेश्चन क्यों पढ़ें। फ्रेंड्स, इसके पीछे लॉजिक है, पैसेज की लैंग्वेज बहुत टफ होती है और उसमें बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत टफ होते हैं और वो हमारे ऊपर से बाउंस करते हैं, हमें समझ में नहीं आते। जबकि वो क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं उनकी लैंग्वेज कई गुना पैसेज के मुकाबले आसान होती है और उसमें कोई टफ वर्ड भी नहीं होता। सारे क्वेश्चंस को पैसेज से पढ़ने से पहले हमें ये समझ में आ जाएगा कि वो पैसेज किस बारे में है और ये अप्रोच आपके लिए टाइम सेविंग अप्रोच भी होगी। अगर आप पैसेज से पहले क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं तो ये आप में एक इंटरेस्ट भी क्रिएट करेगा, ये आपको हेल्प करेगा उस पैसेज को समझने में और ये आप में एक अंडरस्टैंडिंग भी क्रिएट करेगा। जब आप क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद आंसर ढूंढेंगे तो आप बहुत ही आसानी से उन आंसर्स को ढूंढ पाएंगे जो कि क्वेश्चंस में पूछे गए होंगे। जो आंसर आपको मिल जाते हैं आप उन्हें अंडरलाइन कर लें। अगर आपको वोकैब में परेशानी होती है तो आपको खुद परेशान नहीं होना, आपको वोकैब को परेशान करना है। उसके लिए आप उस वर्ड की hindi मीनिंग ना निकालें, उसे कॉन्टेक्स्ट से समझें। दैट मीन्स कि आपको किसी भी चीज़ की लिटरली hindi नहीं निकालनी। अगर हम किसी भी चीज़ को लिटरली hindi निकाल के समझते हैं तो हम उसे प्रॉपरली नहीं समझ पाते। तो आपके लिए बेटर होगा कि आप अगर कोई वर्ड नहीं समझ पा रहे तो आप उसे english में ही समझने की कोशिश करें। इसके लिए मैं एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा। मान लीजिए पैसेज में लिखा है कि he extracted information from the office. यहाँ पे आपको ही का मतलब पता है, ऑफिस का मतलब पता है, इन्फॉर्मेशन का मतलब पता है, लेकिन एक्सट्रैक्टेड का मतलब नहीं पता। तो हमारे लिए ये मैटर नहीं करना चाहिए। आप इसे इस तरीके से समझ सकते हैं कि उसने ऑफिस से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर ली। फ्रेंड्स, आप एक्सट्रैक्ट को अपने पास रखें और अगर आपको उसका मीनिंग नहीं पता तो आप ऐसे कहें, अपने आप को समझाएं कि उसने ऑफिस से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर ली। और जैसे जैसे आप पैसेज को पढ़ेंगे उससे मिलते जुलते यानी कि सिमिलर वर्ड्स आपको मिलेंगे जो आपको उस वर्ड तक यानी कि उस कॉन्टेक्स्ट को समझाने में आपकी हेल्प करेंगे और आपको वो बात समझ में आ जाएगी वहाँ पे एक्सट्रैक्टेड का मतलब क्या था। तो फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा कि यहाँ पे एक्सट्रैक्टेड का मतलब है निकालना, तो इसका मतलब है उसने ऑफिस से इंफॉर्मेशन निकाली। फ्रेंड्स, आंसर लिखते समय आप कभी भी पैसेज से एक पूरे पोर्शन को लिफ्ट ना करें, इससे आपको कभी मार्क्स नहीं मिलेंगे बल्कि आपके मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। इससे बेटर ये है आप पैसेज के क्वेश्चंस के आंसर अपने ओन वर्ड्स में लिखें, अपनी ओन लैंग्वेज में लिखें, आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, क्योंकि comprehension passage आपकी अंडरस्टैंडिंग को इवेल्युएट करने के लिए आपको दिया जाता है। वहाँ पे एग्जामिनर ये देखना चाहता है कि आपकी पैसेज को लेकर कितनी समझ है, वो वहाँ पे आपकी ग्रामर नहीं देखेगा। मेरा मतलब ये भी नहीं है कि आप जो भी लिखेंगे वो वहाँ ठीक होगा। आप पैसेज में से पूरा पोर्शन लिफ्ट ना करें और उसे आप अपने आंसर में यूज़ ना करें, क्योंकि इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। इससे बेटर है कि आप अपनी ओन लैंग्वेज में लिखें जितना आपको समझ में आता है और आपको लगता है कि ये बेस्ट है, आप उसे यूज़ करें और आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। फ्रेंड्स, आप unseen passage को बिल्कुल भी ना छोड़ें, आप unseen passage को लिख कर आएँ और अपने ओन वर्ड्स में लिख के आएँ, आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। फ्रेंड्स, जाने से पहले मैं एक बात कहना चाहूँगा कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो है जिसमें हमने एक पैसेज के क्वेश्चंस को और सॉल्व करने की कोशिश की है, और अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। आप अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर करें, इससे आप अपने फ्रेंड्स की मदद तो कर पाएंगे और साथ ही साथ आप आर्मी फंड के लिए भी कुछ योगदान दे पाएंगे। फ्रेंड्स, क्योंकि इस वीडियो से जितना भी रेवेन्यू या इनकम जनरेट होगी वो मैं आर्मी फंड के लिए डोनेट करूंगा। अगर ये आपको वीडियो पसंद आए आप तभी इसे शेयर करें, अगर ना आए तो देश की भावना में बहकर इस वीडियो को शेयर ना करें। फ्रेंड्स, जय जवान जय किसान।